हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का अमारे इस नए वीडियो में चलिए आज हम आपको लेके चलते हैं बलिया के राम मंदिर में राम मंदिर जो संकरपूर में छड़हर गाओं में इस्तित है इस मंदिर की खुबसूर्ती और सुंदर्ता को देखते ही जी नहीं भरता है आप लोगों में से बहुत सारे लोग इस मंदिर को देखे होंगे और बहुत सारे लोग इस मंदिर को नहीं देखे होंगे तो आईए मेरे साथ मैं आज आप लोगों को इस मंदिर का अच्छे से दर्सन करवाता हूं चड़हर गाउं में यह मंदिर काफी पुराना है इस मंदिर तक पहुचने के लिए आपको दो रास्ते मिलते हैं एहला रास्ता जो आप बलिया रेलवे स्टेशन से सीधा संकरपूर आ सकते है और संकरपूर से चड़हर गाउं मात्र दो किलो मीटर दूरी पर इस्तित है वही दूसरा रास्ता आपको बलिया से हनمान गंच के लिए मिलता है और हनमान गंच से ब्रह्माइन मंदिर वाले रास्ते से आप सीधा 3 किलो मेटर अंदर आने के बाद चड़हर गाउं में पह सबसे अच्छी बात है कि किसी भी मंदिर में पहुँचने के बाद आपको सांती का आभास होना चाहिए और वह यहां पे बहुत ही ज्यादे मिलता है जब भी इस मंदिर में आप प्रवेस करेंगे अंदर आते ही आपको दोनों तरफ बैठने के लिए आराम करने के लिए गार पर चड़ते हुए आगे बढ़ना होता है मंदिर में प्रवेस करते ही सबसे पहले आपको भगवान मार्यादा पूर्शत्म स्री राम चंद्र जी और उनके छोटे भाई स्री लक्षुमन जी और माता जानकी और पास में बैठे हनमान जी के दर्शन होते हैं और उनके ही बगल में हमें भगवान शंकर और माता पार्वती के भी दर्शन प्राप्त होते हैं और उनके आगे ही नंदी भगवान और शिवलिंग का भी दर्शन प्राप्त होता है उसी मंदिर में हमें मादूरगा का भी दर्शन करने को औसर मिलता है तो कमेंट में एक बार जैमातादी लिखना ना ही भूले और उसी मंदिर के दूसरे साइड में आपको भगवान स्री हनुमान जी का भी दर्सन मिलता है मंदिर परिसर काफी बड़ा है और आपको यहां सांती का आभास जरूर होगा कमेंट करके आप हमें जरूर बताए कि यहां मंदिर आपको कैसा लगा और जो जो लोग यहां पर आचुके हैं कमेंट में जरूर अपना नाम लिखें वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना वोलें अगर आपके यहां भी कोई ऐसा जगह है जो लोगों को आप दिखाना चाहते हैं और उस जगह के बारे में लोगों से सेर करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं हम जरूर आएंगे आपके यहां और उस जगह का वीडियो बनाके अपने चैनल पर पॉब्लिस करेंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर भी दिया गया है आप हमसे डारेक्ट वाट्सप पर भी संपर्ख कर सकते हैं